नम्सक्रार दोस्âu आप श्रिभी का बहुत भोष्वागते दोस्व 29 और 28 जून खश्मई दोस्व जून माइके यह जो तीन दिन है आप शबी की जून काल में बहुत ज़्यादा महत्पूर्ण शमई शाबित होने वाले है कि दोस्तों हम आप शुब को बता दें कि व्यक्ति के जुनकाल में जब गरहों की इस्तिती बदलती है तो उनके जुनकाल में बदला होना निस्युद हो जाता है और याश में भी गरहों की इस्तिती बदलेगी और आपके जुनकाल में बदला होगा लेकिन दोस्तों इनके शाती शात कुछ यसे अद्बुत चमतकार यश में आप शुबी के जुनकाल पर होने वाले हैं जिनसे दोस्तों आप शुबी का जिवन पूरी तरह बदल जाएगा जिया दोस्तों हम आप शुबी को बता दे कि यश में मालक्षमी की किरपा द्रिष्टी आपके कुंडली पर पढ़ने वाली है जिनसे दोस्तों आप शुबी के जुनकाल में आप शुबी के कुंडली में मालक्षमी धन्योग का निर्मान होने वाले हैं जिसे दोस्तों या जून मा का ये तीन दिन आप शिवी के जिउनकाल को बदलने वाले शाविद होंगे एक परशकार शेट कहें तो महिना खत्म होती होती आप शिवी के जुनकाल में आपको वह खुशकबियां देंगी जिने आपने कभी शपने में भी नई शोचे थे जिदोसों आप शिवी को बत्दादने की यश में मालक्ष्मी का उशा चमतकार आप शिवी की जुनकाल पर चलेगा कि आपको अचानक से बहुती बड़ा धन की प्राप्ति होने वाली है जे दोस्तों धन पाना का परवल इस्तिती आप शिवी के कुंडली में बनने वाली है होशक्ता है कि आपको यह शिमे कहीं पर अचानक से धन मिल जाए जे दोस्तों इन तीन दुनों में आप शिवी की जुनकालब में गरों की यह चाल और मालक्ष्मी का शिरबाद किश परकार आपके जुनकालब पर रहेंगे मालक्ष्मी आपको कौन-कौन शी बड़ी कुशकुपरियां देने वाली है अगर धन मिलेगा तो दोस्तों कहां पर मिलेगा कौन से राष्टे पर मिलेगा केश आप इनकी पहचान कर सकते हैं दोस्तों सभी जानकारियां इस वीडियो में पूरी गंबीर तरीकेश गरह गोचर पराधारित है तो दोस्तों वीडियो को अंत तक अवशी देखिएगा जो दोस्तों बात करते हैं शुरूआत करते हैं भMagवान शुरी किश्न के एक बहुत अच्छे ग्यांशे दोस्तों भगवान को छोड़कर दूसरी की आश्रा करना विश्वास करना भरोषा करना पाप है वह भिशार है केवल एक ही भगवान एशे हैं जो किशी व्यक्ति के पिछला इतियास नहीं देखते उसके वर्तमान आच्रण नहीं देखते वे देखते हैं केवल उनके विश्वास को और इस विश्वास को देखकर ही वे उस व्यक्ति के अभाव की अनुभूती का ही है जी एडोसों तो दोसों आपको भी अपनी जूनकाल में केवल और केवल भगवान पर ही भारूशा करना है जिया दोस्तों तो दोस्तों भगवान श्रीकृष्ण का यह बात अगर आपको शच्ची लगी हो इन पर यकीन हुआ तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा आश लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंड बॉक्ष में लेक दें जाए श्रीकृष्णा राधिरादे तो दोस्तों वीडियो को अंततक जरूर देखेगा दोस्तों वीडियो के मद में आपको कुछ ऐसे विसेश उपाय बताएंगे जिनें कर लेंगे तो दोस्तों यश्मी मालक्ष्मी की अश्यम किर्पा आपके जियुनकाल पर बरशेंगी जया दोस्तों तो ध्यान से दोस्तों शमय बहतरिन है आपके व्यक्तितु के श्मक्ष बिरोधी आपके प्राश्त होंगे और आप यश्मी अपने काम को बहतरिन तरीके से शंपन भी कर सकेंगे दोस्तों यूआ वर्गों को भी कोई बहतरिन उपलब्दी यश्मी हाशिर हो सकती है इसके साथ दोस्तो दोस्तों आपके लिए आपको अपने भजट का ध्यान रखना चाहिए घर से समधित किसी कारव में अत्य धेक खर्चा भी हो शकता है किसी के प्रती अपने मन में युश्मे आपको नकात्मग विचार नहीं लाने चाहिए दोस्तों इन चीजों पर आपको ध्यान देने के आवश्रक्ता होंगी गौर करने की आवश्रक्ता होंगी दोस्तों आपको बता दे कि आप पर बना हुआ तनाव खत्म होने की वेश्य मन में आपके श्यमे परसंता रहेगी परिवार की किशी व्यक्ति की शेहत में सुधार दिखने के विज़शे भी आपकी तनाव से आपको छूटकारा मिल सकता है मित्र परिवार की शाथ भी बितायावा शमे आपको आनद देगा परिवार के किशी पीरिवेक्ति से समधित खुशकबरी भी यश्मे आपको मिल सकती है इसकी शम्होना यश्मे बन रही है और इसकी परांद दोसे यश्मे अस्तान पर वर्षन समधि कोई भी जना बन रही है तो दोस्तों उसे कारी रूप देने का उचित समय होगा आएके नई श्रोद भी यश्मे बनेंगे और आर्थियक श्तिती भी यश्मे आपकी बैतर रहेंगी आपको बता दें कि यश्मे नई दिकी मित्र की शिला आपके लिए परिशानियुश आपको रहाद दिलवाएंगी तो दोस्तों यह में आपको नई दिकी मित्रों के शिलाह लेशकते हैं यह आपके लिए बैठ रहेंगे और दोस्तों इसको प्रांद कभी भी अनुचे दिया फिर गैर कानुवी काम में रूशी ना ले इसके वज़से कोई जो है अपमान जनक इस्तित पन हो शकती है पारेव दोस्तों कामसी सब्सक्रांव से अपने जिमनदारियां बढ़ने वाली हैं आपको बदाते हैं कि जिसके विशन से थोड़ा सा तनाव का शामना भी आपको शमय करना पड़ सकता है नो रहने की किसी भी बात में निरले लेना आपके लिए थोड़ा सा इसमी कठीन होगा लेकि दोस्तों केवाल सोच विजार में ही आपका जोए अधिक समय बरबाद हो सकता है इसलिए दोस्तों वर्तमान में रहने की पूरी कोशिश करने होगी आपको इसमे जिसके दोबरा विचारों के स साथ साथ काम करने पर भी आपको द्यान देना यसमी समभ होगा और इसको प्रांद दोस्तों आपके लिए समय आपको बता दें कि दोस्तों यसमय अपने आस-पास की प्रेशानियों में कुछ बदलाव महसूद करेंगे और इन बदलाव का आपके विवक्तितों पर शकारत दोस्तों आपको द्यान रखना चाहिए कि महनत करने में ही आपका भागय आपका शयोग करें तो दोस्तों इसमी महनत पूरा दिल और दिमाक्षे करें किसी भी परकार की बहश या पिर गप्षप करने से इनसे बचें इनमें अपनी उर्जा को वेर्थ ना करें शादितों आपको बताते कि महत्मुं कारें की तरफ अपने ध्यान को करदेट करें यह आपके लिए बहतर शाविद होंगे और आपको बताते कि व्यक्ति के शाथ हो रहें बाद बादों को और आगे ना बढ़ाएं आपकी दवड़ाब बोलेगी कटऊ बातों के वेज़े श्मद बि लेकिन दोस्तों भुषे पर आपको यह काबो भी रखना चाहिए आपके लिए यह अत्य दावश्व होंगे तो दोस्तों जरूर निमपर ध्यान खुश ही देगा विद्यार्थियों की सिख्चा समंदी कोई रुकावर भी इसमें दूर होंगी इसके साथ ही दोस्तों यह में आपको अपने वहवार में कुछ परिवर्तन लाने की जरत होंगी शांती पुन तरीके सीस्तियां पर विचार विमर्ष करें गुश्रा और से अधिक फाइदा प्राप्त होगा पेशे से समंदी जागुरुकता रखें जरौत से अधिक खर्चा होने के कारण आपकी चिंता बढ़ सकती है और इसको प्रांत दोस्तों यह में आपकी केरियर को लेकर बात के नर्थात आपके वयशाय की तो दोस्तों यह में वयशाय क गतिदियों पर आपका पूर्ण नियंतरन रहेगा अधिकतर काम शमय अनुशार पूरे हो जाएंगी परन्तु अपने युजनाएं जो है किसी अंजान व्यक्ति से से शेर ना करें यह आपके लिए बैतर होंगे नोकरी पेशा लोगों का भी अपने ओफिस में मान शमान व कई बैतर उपलब्दी भी यश्मय आपको मिलने वाली है लोकरी पेशा लोगों के उपर जो है कारेभार की अधिकता रहने वाली है परन्तु शाथ ही कोई महत्पुन ओथर्टी भी यश्मय आपको पिल सकती है जिनसे आपका मन यश्मय पर्षन रहेगा और काम करने में य अधिक भैतर बनाने का प्रयाश करना चाहिए दोस्तों यश्मय जनसंपर का जो दाइरा है और अधिक विश्तित करें आपको अपने कारेश्चत्र में अवशी प्रगति नजराएंगी इसको प्रानतों से यश्मय आपके लिए जल समयोंगे दोस्तों आपको बदा दें श अधियान विसे इस रूप से आपको केंद्रित करना चाहिए और इसको प्रांदों से यश्मय आपकी लव लाइप करकर बात करें अर्थाद आपके पारिवरिक जोन की तो दोस्तों यश्मय फती पतली के शमन मदूर रहेंगे बच्चों की किसी नकारतम गद्यूदी का प परिकार शमता को बना कर रखेगा तदा आप शे शमनों में और अधिक यश्मय नई दिकी आने वाली है इसके उप्रांदों से यश्मय आपके पारिवरिक जिवन के लिए जो शमय होंगे आपको बता दें कि दोस्तों घर परिवार में बाद बाद जैसी त्युति वियुत पन नो होने दें दोस्तों आपको बदा दें कि पती पतली आपशी शैयोग दोवारा वातारौन को श bere將 रहें hehe ऑर शेट लिए बेहत रहेंगे और इश्कुप्रान दोस्टे ये श्मय आपके लिए जो समय होगे आपके घर परिवार के लिए जो समय होगे आपको बता दें कि दोस्तों घर की छोटी मूटी नकातमक बातों को नदाज करें इस ये आपसे समन बहतर रहेंगे घर के बड़े बज़गों का शिरुवाद जो है परिवार पर इश्मय बना रहेगा इसको प्रांद दोस्तों ये श्मय में आपकी स्वास को लेकर बात करें अर्थात आपकी हेल्थ की तो दोस्तों ये श्मय सिर्दर्द वह फिर ठकान जिसी इस्तिति हावी होशकती है शर्दे से अपना इश्मय बचाव करें तथा उचित खान पन भी आपको इश्मय लेना चाहिए दोस्तों ये चीज आपके स्वास के लिए इसमय बैतर होगे